लोगों की जो है वो मदद करनी चाहिए, लोगों की हेल्प करनी चाहिए और मेहरबानी के साथ पेश आना चाहिए। यही आज के दिन का मकसद भी है सारी साहिबा कि कि आज वर्ल्ड KIndness Day.
बिल्कुल जनाब। और फ़हीम, मैं ये सोच रही हूँ कि चूँकि मैं पिछले दो तीन दिन काफ़ी मेरी तबीयत ख़राब थी, I was really you know sick, लेकिन अब चूँकि मैं बेहतर हूँ, लेकिन अगर मैं ज़रा आज कुछ स्लो हूँ तो आप उसका भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं, फुल फॉर्म में दिखाई दे रहे हैं मुझे आप।
ji ji नहीं नहीं आप मैं अल्हम्दुलिल्लाह फुल फॉर्म में ही होता हूँ। मेरे मेरा नाम भी फुल फॉर्म में ही आता है, मेरे इनिशियल्स भी नहीं है।
<laughs> अच्छा
हाँ, लोग कहते हैं एफ के अपना इनिशियल बना लो, मैं नहीं बनाता, मैं कहता हूँ Fahim Khan ही ठीक है।
अच्छा, चले जनाब, नहीं नहीं बड़ी अच्छी बात है, ऐसे हाई स्पिरिट्स में रहना चाहिए और फुल ऑफ एनर्जी ही होना चाहिए, क्योंकि आपकी तरफ से पॉजिटिव वाइब्स दूसरों की तरफ जा रही होती हैं, तो ये बड़ी अच्छी बात है।
तो शॉर्ट फॉर्म में कुछ भी नहीं है जी। हाँ
तो जहाँ पॉजिटिविटी की बात हो रही है तो वहीं पर आज हम World Kindness Day की बात भी कर रहे हैं, यानी कि हम मेहरबानी का दिन भी मना रहे हैं और आज के दिन का मकसद ही नौजवान नस्ल में दूसरे इंसान की मदद के लिए राग़िब करना और नेक जज्बात रखने की तरगीब देना है।
नहीं, आज तो World Kindness Day है।
और इसी दिन की मुनासिबत से बड़ी ज़बरदस्त मेहमान जो कि बात करने में कमाल रखती हैं हमारे साथ मौजूद हैं, Alya Sarim साहिबा, जो कि समाजी रहनुमा भी हैं, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, welcome to our show.
वालेकुम अस्सलाम।
बहुत शुक्रिया आपके वक्त आलिया साहिबा, कैसी हैं आप?
जज़ाकल्लाह।
ठीक हैं?
अल्लाह का करम, सब ठीक ठाक।
ज़बरदस्त।
आज हम World Kindness Day मना रहे हैं और वर्ल्ड में जो कुछ हो रहा है वो भी सभी के सामने है।
हम्म
इसके अलावा अगर हम अपने मुल्क की बात करें तो मैं अभी कल परसों ही आपकी एक वीडियो भी देख रही थी जिसमें एक छोटी सी नन्ही सी मेहमान आपके शेल्टर हाउस का हिस्सा बनी और मुझे इतना दुख हो रहा था कि वो बेटी थी जिसकी वजह से मैंने आपकी वीडियो सुनी कि उसमें आप बता रही हैं कि वो उसको उन्होंने निकाल दिया घर से, तो वो आपके पास आ गई। तो मैं सोच रही थी यार ऐसे लोग भी हैं दुनिया में।
अच्छे बुरे दोनों तरह के लोग हैं दुनिया में, और बिल्कुल आपने ठीक कहा, वो वीडियो मैंने डाली है। और वो बच्ची, अब हम आज नरमी की बात करें और सिला रहमी की, हमदर्दी की बात करें, तो उस बच्ची को निकालने में माँ और बाप दोनों का हाथ है। वो जो एक लफ्ज़ हमारे यहाँ चलता है रिलेशनशिप, वो उसके नतीजे में है।
हम्म
तो मैं कहूँगी एक दूसरे से रिश्ते में हमदर्दी रखें, एक दूसरे के साथ हद से तजावुज़ ना करें। उसके नतीजे में जो औलाद पैदा होती है, जो बिन ब्याही माएँ बनती हैं, उन बच्चों के साथ हमदर्दी करें।
दुरुस्त।
वो बच्चे फरिश्ता हैं, उन बच्चों का कोई कसूर नहीं है, उन्हें घरों से ना निकालें, अपने बच्चों की हम तरबियत करें, लेकिन मासूम पर कभी जुल्म ना करें। इस सारे प्रोसेस में जो मासूम है वो वही बच्चा है जो दुनिया में आया है। बेटा है तो भी कीमती, और बेटी है फिर तो वो रहमत है, आप उसको कैसे घर से निकाल सकते हैं। जिस बच्चे की मैं बात कर रही हूँ, रहमत जब बेटी के नाम से आती है तो औरत का एक मकाम बहुत बुलंद हो जाता है। उसमें हम तीन माओ का, बापों का भी फेलियर है, बेटों का भी है, लेकिन तीन माओ की नाकामी है। उसकी दादी, उसकी नानी और वो खुद।
तो माओ के अंदर एक तो ये सिला रहमी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि जब औरत में ये होगी हमदर्दी, क्योंकि औरत के अंदर अल्लाह ने हमदर्दी डाली भी ज़्यादा है। मर्द सरबराह है, उसको बड़े बड़े फैसले करने और ये नरमी के सारे एलिमेंट औरत ने लेकर चलने। तो जब आप माँ को हमदर्दी सिखाएंगे, और इसमें मैं माशरे पर प्रेशर डालूंगी, औरत को नॉर्मल रहने दें, औरत के दिल का जो एक वो नरमी का पहलू है उसको रहने दें, क्योंकि औरत जब सख्ती पे आती है तो माशरा ख़राब हो जाता है।
दुरुस्त
तो ये तो एक आम सी बात है, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि अगर कोई नमाज़ पढ़ता है तो वो नमाजी होगा, कोई अगर रोज़े रखता है तो रोज़ेदार होगा, हज करता है तो हाजी होगा। लेकिन जो शख्स रहम दिली नहीं करता, किसी को देखकर तकलीफ में उसके दिल में कोई ख्याल नहीं आता कि मैं मदद करूं, तो वो कुछ भी हो सकता है, फिर वो नेक इंसान नहीं हो सकता। तो अगर हम चाहते, और अल्लाह की कुर्बत नहीं मिल सकती, उस इंसान को अल्लाह की कुर्बत नसीब नहीं हो सकती जो दूसरे इंसानों पर रहम ना करे।
दुरुस्त फरमाया आप,
अगर किसी ने अल्लाह तक का सफ़र तय करना है तो बिल्कुल जाय नमाज है, बहुत सारे अच्छे अमाल हैं, कुर्ब मिलता है, देर में मिलता है। और अगर अल्लाह के बंदों के साथ आपने रहम दिली कर दी तो अल्लाह आपको फ़ौरन मिलता है। बल्कि मैं कहती हूँ हम तो चल के क्या, हम रेंग के जाते हैं और अल्लाह दौड़ कर आता है और हमें अल्लाह संभालता है।
दुरुस्त।
बड़ी पॉजिटिव बात आपने की है।
फ़लस्तीन,
यही पॉजिटिव मैसेज जो है जो आज हम अपने नाज़रीन तक पहुंचाना भी चाहते हैं, क्योंकि आज World Kindness Day हम लोग मना रहे हैं।
हम्म
गो कि ये मगरिब ने इस दिन का इंतखाब किया है, लेकिन जो कुछ मगरिब में हो रहा है वो भी आपके सामने, शायद आप इसी का हवाला देना चाह रही थी।
एक एक फ़ायदा उठाना चाह रही हूँ आज के दिन का, फ़ायदा उठाना चाह रही हूँ कि मगरिब ने आगाज़ किया और हम तो 1400 साल पहले से हमें चीज़ें सारी मालूम थी, लेकिन जब मगरिब ने आगाज़ किया तो आज फ़लस्तीन में जो हो रहा है, मगरिब चुप कैसे है?
उठाइए उठाइए आप, उठाइए आप।
उस तरह चुप नहीं है, पब्लिक निकल रही है। और कल बरतानिया में भी जिस तरह से सारी वो रैली और सब चीज़ें चल रही थी, सब अपनी जगह है। लेकिन अगर सब निकल ही गए हैं, सब बात कर ही रहे हैं, तो नतीजा क्यों नहीं आ रहा? क्या हम सिर्फ बात कर रहे हैं? और क्या मगरिब के पास वो पावर नहीं है कि वो इस जंग को रोक सके? जिस चीज़ में इंसानियत हार जाए उसमें जीत किसी की भी नहीं होती। और जो मैं सब फ़लस्तीन में हालात देख रही हूँ, जो बच्चे हैं जैसे वो शहीद हो रहे हैं, लोग शहीद हो रहे हैं, और कौन नहीं जानता कि मिस्र में और सब जगहों पे उन्होंने सारी इमदाद रोक दी है, वो ट्रक्स, वो सारी इमदाद खड़ी हुई है वहाँ, और वो उसको जाने नहीं दे रहे।
ऐसा ही है,
तो हमदर्दी तो बहुत मतलब एक ऐसा लफ्ज़ है कि बहुत लाइट वर्ड है, वहाँ तो बहुत इंटेंस वर्ड्स यूज़ करने चाहिए। तो इंसानियत मर रही है, इंसान मर रहे हैं।
यही वजह यही वजह है,
तो एक पैगाम है उन लोगों के लिए भी जो मदद कर रहे हैं कि वो मदद को बढ़ाएं, प्रेशर को बढ़ाएं। हुकूमतों से, सारी दुनिया से मैं अपील करती हूँ कि इस जंग को बंद किया जाए। और ख़ुद इसराइल से भी मैं कहती हूँ कि जहाँ कहीं इंसानियत ख़त्म हो गई वहाँ जीत किसी की नहीं होगी। और हम सब एक कश्ती के सवार हैं।
ऐसा ही है।
एक जगह सुराख आपने कर दिया, पानी अंदर आना शुरू हो गया, नहीं मालूम कब पूरी कश्ती में भर जाएगा। और ये दुनिया सब इंसानों के लिए बनी थी।
दुरुस्त फरमाया आपने बिल्कुल आपा कि जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं, ज़ाती मकान थोड़ी है, आज हम पे गुजर रही है कल तुम पे गुजरेगी तो जानोगे, पता चल जाएगा आपको।
करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीं पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर।
हाँ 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 अर्श बरी पर, बेशक बेशक यही बात है। और अगर हम आज बड़ी अच्छी बात है कि World Kindness Day है, तो शायद उन्हें भी इस बात का ख्याल आ जाए और वो मिस्र से जो है उन ट्रक्स को छोड़ दें जो कि दिन के सिर्फ बीस छोड़े जा रहे हैं, जबकि हज़ारों की तादाद में ट्रक्स वहाँ मौजूद है और ज़रूरत भी हज़ारों की तादाद के ट्रक्स की है, वो वहाँ चले जाएँ। आज बात करने की जो ज़रूरत है ना आप, मुझे ऐसा लगता है कि आज लोगों को ये बताना ज़रूरी नहीं है कि उन्हें काइंडनेस या मेहरबानी क्यों करनी चाहिए। आज लोगों को यही नहीं पता है कि काइंडनेस और मेहरबानी होती क्या है, मेहरबानी कहते किसे हैं, क्योंकि लोगों को ऐसा लगता है कि यार मैं अगर उसका काम कर दूंगा तो मैं छोटा पड़ जाऊंगा, मैं अपने आप को हकीर समझने लगूंगा कि मैं किसी के लिए कुछ कर दूं, मैं आपको चाय का कप उठा के दे दूंगा तो मैं कोई प्यून थोड़ी हूं, मैं आपको क्यों चाय का कप उठा के दूं। ये भी एक मेहरबानी का दर्जा है जिसको लोग अब हकीर और हिकारत की नज़र से देखने लगे हैं।
हम हमने इतनी तरक्की कर ली है, हम इतना आगे चले गए कि आज हम एक कप भी नहीं उठा के दे सकते।
हम्म हम्म हम्म
मैंने तो जगह जगह पढ़ा है कि इंसान तरक्की की बुलंदियों पे पहुंच गया है।
बेशक।
इंसान, ये दुनिया बनी इंसान के लिए और इंसान बना दूसरे इंसान के लिए।
हम्म
कब क्या हम, मुझे तो वो वाकया याद आ रहा है कि जब शहादत का वक्त था, एक के पास पानी पिलाने गए तो उसने कहा कि उसको पहले पिला दो, उसको पिलाकर पिलाया ना, वापस आए तो पता चला ये भी इस दुनिया से चले गए।
बिल्कुल।
मैं तो वो समझती हूँ मेरे नज़र में, और मुझे लगता है कि जो जो हमारे इल्म में, हमारे इदराक में, हमारे मोबाइल फ़ोन में, हर चीज़ में हमारे अंदर इल्म फैलता चला जा रहा है, तो हमें तो बेहतरी पे आना चाहिए।
सारे ही चले गए।
ये एक बहुत छोटी सी बात है, हमें अशरफुल मखलूक़ात होने पे बड़ा हमें फ़ख्र है। हम कहते हैं पूरी दुनिया हमारे लिए तख्लीक हुई, हमने हर चीज़ को जाके हमने लेकर चलना है, हम सरबराह हैं इस पूरी दुनिया के, अल्लाह के नायब तो हैं, ऐसा तो अल्लाह ने कहा। और अगर किसी को तकलीफ़ में देखकर हमारे दिल में तकलीफ़ नहीं उठ रही तो हम इंसान नहीं हैं।
बेशक।
और तकलीफ़ उठने के लिए हमें कोई फ़लसफ़ा, कोई काम नहीं करना होता। कोई बच्चा नीचे गिर जाता है तो हम सोच के उसको उठाते हैं उठाते हैं।
फीलिंग।
कोई नाबीना लाठी लेके चल रहा होता है कि हम सोच के उसकी मदद करते हैं। ये तो हमारे अंदर एक एक इंस्टेंट है कि जैसे ही हम देखेंगे हम भाग के जाएंगे, और जिस इंसान के अंदर ये नहीं है वो इंसान भी नहीं है।
अच्छा, मैं अब यहाँ पे एक चीज़ थोड़ी सी मैं चाहूँगी कि आप भी एक माँ हैं, ज़ाहिर है आप अपने घर के साथ साथ एक शेल्टर भी रन कर रही हैं। आजकल का जो एक आम तौर पर घर में माहौल होता है, अगर एक जॉइंट फैमिली सिस्टम की बात कर ली जाए, जिसमें हम देखते हैं कि जनाब सब इकट्ठे तो रहते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात क्या होता है कि देवरानी जेठानी के दरमियान ही आपस में इस तरह के ताल्लुकात होते हैं कि जनाब बात नहीं करनी, बच्चों को नहीं जाने देना, बच्चों को बुला लेना।
हम्म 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 हम्म।
हालांकि माँ के बारे में कहा जाता है कि बच्चे की पहली दर्सगाह है माँ की गोद, तो जो माँ सिखाती है तरबियत वैसी होती है। क्या पैगाम देंगी आज की माँ को आप? अगर ये चीज़ हम में मिसिंग है तो क्यों है?
औरत के ऊपर सबसे पहली जिम्मेदारी और सबसे कीमती जिम्मेदारी, और जो औरत को सबसे आगे, अगर मर्द से आगे जाने का बहुत, आज औरतों को बहुत शौक है, बहुत आवाज़ उठाती हैं कि हम मर्दों से आगे जाना चाहते हैं, हैं तो हम मतलब इंसान दोनों बराबर हैं, लेकिन अगर हम मर्दों से आगे जाना चाहते हैं, एक चीज़ आज भी हमारे हाथ में है जो मर्द को नहीं दी, वो है माँ बनना, बच्चे की तरबियत करना। कौम का मुस्तकबिल हमारे हाथ में, करना है मुकाबला तो बेहतरीन मुस्तकबिल बनाओ ना कौम का, करना है मुकाबला तो बेहतरीन औलादें पैदा करो, किसने आपको रोका है? और जिस माँ के साथ उसकी औलादें खड़ी होती हैं, चाहे बेटा हो या बेटी हो, उसको कोई नहीं हरा सकता। और देवरानी जिठानी की जो आप बात कर रही हैं, पैसे की दौड़ खत्म करें और ये औरत करेगी।
मैंने एग्जाम्पल दी है बस एक कि है ये आमतौर पे माहौल
हाँ
हाँ, ये मतलब सास बहू में भी आ जाती
घरों में।
देखिए,
है, नंद भाभी
हाँ।
जॉइंट जॉइंट फैमिली क्यों खत्म हुआ?
में भी आ जाती है, ये एक मिसाल है।
असल में मुकाबला तो औरत ने घर बनाने। मैं फख्र से कहती हूँ कि हम होम मेकर हैं।
एग्जैक्टली
ये क्वालिटी अल्लाह ने मर्द को उस तरह नहीं दी जैसे हमें दी है।
हम्म।
तो अगर हम हसद को, पैसे की दौड़ को, मुकाबले की दौड़ को हम पीछे छोड़ देंगे तो रहम दिली तो औरत के अंदर है। एक औरत दस बच्चे जब पैदा कर लेती है और जिस तरह तकलीफ से पैदा करती है, सोचिए ना, दिल में हमदर्दी और मोहब्बत और पैदा करने को पालने पालने का जज्बा मजाक थोड़ी है। जब हमदर्दी मोहब्बत अपनी इंतहा को जाती है तब आप किसी को पालते हैं। हमारे माशरे में रंजिशों को पाला जा रहा है, मुकाबलेबाजी को पाला जा रहा है,
ये मैंने एग्जाम्पल दी ही इसलिए कि शुरुआत यहाँ से होती है।
क्योंकि मैं वो घर भी जानती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज भी अपने लिए एक बहुत अच्छे, चूंकि मैं जॉइंट फैमिली में रहती हूँ तो मैं बार बार तज़किरा करती हूँ कि मैं रहती हूँ, ऐसा नहीं है नेकी नरमी हर जगह होती है, लेकिन आज भी जब हम घर से बाहर निकल रहे होते हैं तो हम सब एक दूसरे को देखते हैं कि किसी के अंदर कोई कमी तो नहीं। अगर किसी की ज्वेलरी मैच नहीं कर रही होती तो हम अपनी ज्वेलरी देखे कहते हैं ये पहनो, ये अच्छी नहीं लग रही। हम अपनी चीज़ें शेयर करते हैं। गाड़ी किसी के पास बड़ी है, किसी के पास छोटी है, बच्चे किसी गाड़ी में बैठना चाहे तो हम शेयर करते हैं, अपनी गाड़ी को शेयर करते हैं, जो बच्चा जहाँ बैठना चाहे। कितना खूबसूरत लगता है ना, जो चचा का है, जो ताया का है, जो फुप्पो का है, जो नानी का है, सबका एक जैसा है, ननिहाल ददियाल एक जैसा है। बच्चों को तो पता भी नहीं चलता कि कौन सी चीज़ किसकी, उन्हें ये पता है कि जब उन्हें जो चीज़ चाहिए होगी फैमिली में किसी के पास भी होगी वो उसके लिए अवेलेबल है। तो ये रिश्तों की खूबसूरती, और इसमें जाता कुछ नहीं, इसमें खर्च कुछ नहीं होता।
बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि आप अपनी चीज़ किसी के नाम कर देते हैं, आपके पास चढ़ जाती है। शेयरिंग इज़ केयरिंग. अब तो मैं समझती हूँ जब से वो कैमरे सिस्टम आया तो हमने तो ढाई साल के बच्चे के साथ ही सारे सुने,
एग्जैक्टली बहुत
बिल्कुल, आपने ये
लेकिन
ज़रूरी,
बड़ी प्यारी
अमलन
बहुत ज़रूरी,
बातें की आलिया साहिबा।
अमलन क्यों नहीं हो रहा?
अमलन होना चाहिए बिल्कुल।
बिल्कुल, ये अगर हो हर घर में, अगर इस प्रैक्टिस को अपनी डेली रूटीन में शामिल कर लिया जाए तो ये आपस की बॉन्डिंग मजबूत होगी, सिला रहमी बढ़ेगी, बच्चों में एहसास पैदा होगा और वो आपका भी फिर करेंगे।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।